तो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आप इस दवा के साथ प्रारंभिक उपचार भी दिल के दौरे के रोगियों में जीवित रहने की संभावना में सुधार करता है, खाने के साथ हर दिन एक नियत समय पर स्टाप रस्ती 25 एक सिल टैबलेट लेने की सलाह दी जाती है, ताकि खून में दवा का स्तर एक समान बना र देते हैं, तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है, नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रहना, अपना वजन कम करना और स्वस्था हार खाने से भी आपके रक्चाप को नियंतरत करने में मदद मिलेगी, इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें, इस दव का हार से बचने की सलाह दी जाती है, इस से चक्कर आ सकते हैं, गाड़ी चलाने से बचें या बैठने की स्थिती से धीरे धीरे उठें, उपचार के दौरान आपसे रक्ट चाप, रक्ट शरकरा के स्तर, गूर्दे की कारय प्रणाली, यूरिया या इलेक्त्रोलाइट्स के स्तर की नियमित निग्रानी के लिए कहा जा सकता है। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवक या किड्नी की कोई समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चा लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद